हेलो दोस्तों, Androarena में आपका फिर से वेलकम। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 403 forbidden error के बारे में। अगर आपकी वेबसाइट Hostinger पर होस्ट है तो आप भी आसानी से ऐसे एरर को फिक्स कर सकते हैं। यहाँ पर आपके सामने एक वेबसाइट है जिस पर 403 का एरर दिख रहा, रिफ्रेश करने पर भी एरर बना हुआ। चलिए अब इसको फिक्स करते हैं। सबसे पहले आपको Hostinger के एच पैनल पर आ जाना है और यहाँ से नीचे वेबसाइट मेनू को ओपन करें। इसी में नीचे आपको एरर पेज का ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक करें। अब आपके सामने ऐसे एरर की लिस्ट आ जाएगी। 403 forbidden के सामने रीसेट की बटन पर क्लिक करें। यहाँ से दोबारा कंफर्म की बटन पर क्लिक करें। अब इस एरर वाले पेज को रिफ्रेश करें। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपका ये एरर फिक्स हो गया है। हालांकि इस एरर को फिक्स करने के कई और साधन हैं, आप उनका भी प्रयोग करके इसको फिक्स कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।